नीनद में देखी जाने वाले सपने जो हैं वो भविष्ये रिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण माने गए हैं माना जाता है कि अगर सपने जो हैं वो आएं तो बहुत शुब भी होते हैं तो कुछ सपने जो हैं अशुब फल लेकर भी आते हैं ये पूरी तरह से आपके उपर नर्भता है कि आप अपने सपनों को याद रख पाते हैं या तो नहीं अगर तो आप अपने सपने को पून तह याद रखते हैं कि आखिरकार आपने सपने में देखा क्या है तो आप अपने सपने के फलों के बारे में आसानी के साथ जान सकते हैं आज की इस रिपोर्ट में हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि आखिरकार अगर आप सपने में शनी देव को देखते हैं तो इसका क्या मतलब है वैसे तो आपको बता दें कि शनी देव के कई रूप हैं अगर तो आप शनी देव को सपने में देखते हैं तो इसका ये मतलब है कि बहुत ही शुबफल की प्राप्ति आपको हो सकती है शनी देव अगर आपको हाथी पर सवार दिखाई देते हैं और आपको बता दें कि ऐसा सपना जो है वो बहुत ही सवभाग्य वाले लोगों को आता है शनी चालीशा में भी कहा गया है कि शनी जब हाथी पर आते हैं तो अपने साथ लक्ष्मी को भी लाते हैं यानि कि अब आपको धन का लाब हो सकता है और जब शनी देव मोर पर सवार होकर आपको सपने में दिखाई देते हैं तो इसका मतलब है कि अब आपको मांगलिक खबरे सुनने को मिल सकते हैं जब आप शनी देव को यमराज के भाई तो कही जाते हैं जब आप शनी देव को भैसे पर सवार देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपको मिश्रित परिणाम हासिल हो सकते हैं अगर आप लेगी तो गम भी नहीं मिलेगा जब आप शनीदेव को कवे पर सवार देखते हैं तो इसका मतलब है कि अब आपके जीवन की सुख शांती छिन सकती है गिद्ध पर सवार होकर जब शनीदेव आपके सपने में आ जाए तो इसका मतलब है कि अब आपके साथ कोई शगुन हो सकता है या फिर शोक्ती हो सकती है जब सपने में गदे पर सवार होकर शनीदेव दर्शन दे तो आपको ये बता दे कि ये जो है वो मारक योग का संकेत माना जाता है इसके लिए आपको तुरंत शान्ती का उपाय सरूर करना चाहिए तो शनीदेव जो है वो जब अलग-अलग रूप में आकर आपको अलग-अलग तरह के फल देते हैं तो आपके लिए ये याद रखना जरूरी है कि आपने शनिदेव की किस रूप को देखा है। तब ही जाकर आप अपने सपने सही मतलब जान पाएंगे। कि वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेर जरूर करें। नेक्स्ट नाइन स्प्रीचुल से आर्दिक रपोटे आप